नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इस वीडियो में। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। ये बात है करीब करीब एक से डेढ़ साल पहले की, जब जून 2022 और दिसंबर 2023 के जो है कंबाइंड जो है रिजल्ट को लॉन्च किया गया था। और उस टाइम के दौरान जो है अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो उसमें जो है रिजल्ट में कुछ जो है वो फिशी सा देखने को मिला था। और मैंने ही जो है वो उस वीडियो के दौरान, यानी उस चीज के दौरान एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये एक सवाल उठाया था कि आखिर में जो है CSIR NET के जो टॉपर्स थे उसमें टॉप थ्री टॉपर्स एक ही सेंटर से क्यों थे, और वो सेंटर जो है वो हरियाणा में था। हालांकि स्टेट का जो है वो उस रिजल्ट से लेना देना नहीं था, लेकिन मैंने वो सवाल उठाया था और सवाल उठाया था, मैंने वीडियो भी बनाया था और उनके बारे में बात भी करी थी कि इसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, लोचा है। लेकिन जो है मैंने ये वीडियो बनाया और वीडियो बनाते ही कई सारे लोग इस बात से जो है वो नाराज हुए और उन्होंने पॉलिटिकल प्रेशर, और खासकर मैं आपको बता दूं कि जिनके बारे में मैंने डिस्कस किया था, पॉलिटिकल प्रेशर और चीज़ों को जो है दबाव बना के मुझे वो वीडियो डाउन लेने को कहा गया। लेकिन हालांकि मैंने उस वीडियो को डाउन किया, लेकिन उसके बदले मैंने एक और वीडियो बनाया था और मैंने उस पर जस्टिफाई किया गया था कि मेरा इंटेंशन किसी स्टेट या किसी चीज़ को बदनाम करने का नहीं था। मेरा सिर्फ ये था कि आखिर में उन बच्चों का क्या, उन लोगों का क्या जो कि एग्जामिनेशन को शिद्दत से जो है प्रिपेयर कर रहे हैं, उनका क्या जिनके पास उतने पैसे नहीं है, उनके पास जो है उतने पैसे नहीं है कि वो रिजल्ट या एग्जाम को खरीद सके, तो आखिर में उनका क्या होगा। और जरूरी नहीं कि वो चीज़ वैसी हुई हो, लेकिन हालांकि वो एक हाइपोथेसिस थी और वो मुझे एक लगा था तो मैंने उस पर आवाज़ उठाया था। और वो इकलौता सिर्फ मैं था जिसने CSIR NET life science के रिजल्ट में वो आवाज़ उठाया था, क्योंकि उसमें कई सारी चीज़ें ऐसे देखने को मिली थी जो कि तीन टॉपर्स एक ही सेंटर्स थे, टॉप वन टू थ्री, उनका कोई भी इंटरव्यू जो है वो कहीं नहीं आया, उनको किसी कोचिंग ने क्लेम नहीं किया। हालांकि ऐसा बहुत ही रेयर होता है, जब भी आप देखते हो कि CSIR NET के जो टॉपर्स होते हैं, जैसे ही वो अनाउंस, अनाउंस होते हैं कोई ना कोई कोचिंग जरूर क्लेम करती है, चाहे वो किसी भी प्लेटफॉर्म का हो। लेकिन वो एक ऐसा पहली बार देखने को मिला था जहां पे टॉप थ्री टॉपर्स और तीनों में से किसी का कोई इंटरव्यू नहीं, कोई कोचिंग नहीं क्लेम करी और कहां गए और आज तक उनका पता नहीं कि कहां पे गए। ठीक है, तो मैं उस पर बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन उसी तरीके का स्कैम वो क्योंकि CSIR में था, वहां पे नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है कम होते हैं, इसलिए वो सिर्फ इकलौता मैं ही आवाज जो है सवाल उठाने वाला था और वे मेरे जो है सवालों को दबा दिया गया प्रेशर के तौर पे। और क्योंकि मैं अकेला था इसलिए मैं ज्यादा कुछ कर नहीं सकता था, तो मुझे चीजों को जो है वो देख के चलना था, इसलिए मैंने जो है वो चीजें वहीं पे दब गई और वहीं पे खत्म हो गई। लेकिन एक बार फिर से बिल्कुल इसी तरीके का जो स्कैम और बिल्कुल इसी तरीके का चीज जो है वो आपको देखने को मिला नीट में। अगर आपने नीट स्कैम के बारे में अभी तक नहीं सुना है, नीट रिजल्ट के बारे में नहीं सुना है, तो मैं आपको एक क्विक ओवरव्यू दे देता हूं। देखो, मैं इसके डिटेलिंग और इसके चीजों पे नहीं जाने वाला हूं कि आखिर में क्या है, लेकिन मैं आपको अगर ओवरव्यू की बात करूं तो नीट एक एग्जाम कंडक्ट किया जाता है डॉक्टर्स यानी कि कई सारे इंस्टीट्यूट्स में जहां पे एमबीबीएस और बाकी जो है मेडिकल डिग्री की पढ़ाइयाँ होती हैं। पहले ये एग्जाम एआईपीएमटी और चीज़ों के तौर पे होता था, लेकिन बाद में इसे कंबाइन करके सारे एग्जाम्स को जो है नीट के तौर पे किया गया और कई सारे स्टूडेंट्स जो है इस एग्जाम को देते हैं। और लगभग देखा गया था 2024 में 24 लाख स्टूडेंट्स ने इस, इस एग्जाम को दिया और ये एक बहुत बड़ा जो है वो कह सकते हैं नंबर होता है स्टूडेंट्स का। इसीलिए ये मुद्दा जो है एक बार फिर से उठा। नीट ने जो रिजल्ट जिसे 14 जून को जारी करना था उसने जो है रिजल्ट को 4 जून को ही जारी किया। और क्यों जारी किया? क्योंकि 4 जून को जो ही पॉलिटिकल पार्टी यानी जो लोकसभा चुनाव था उसी का जो है रिजल्ट आया हुआ था। अब इसमें क्या स्कैम है क्या नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे जो है लूप होल्स देखने को नजर आए। इसके जो है नीट के रिजल्ट्स में कई सारे लूप होल्स, जैसे कि 67 जो है वो ए I R one का होना, उसमें से 6 जो है टॉपर्स का वो एक ही सेंटर से होना। इसके अलावा जो है आखिर में कई सारे स्टूडेंट्स का जो नंबर है वो 718 और 719 का होना, जो कि लॉजिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लगभग आपको जो है इस पर्टिकुलर एग्जाम में 180 क्वेश्चन करने होते हैं और 180 क्वेश्चन करने, एक क्वेश्चन के लिए सही मार्क्स पे 4 और गलत पे माइनस वन मिलता है। यानी अगर आप पूरे क्वेश्चन सही करेंगे तो आप 720 कर पाएंगे, या अगर आप एक छोड़ देते हैं तो आप 716 मार्क्स अचीव करेंगे, और अगर एक गलत करते हैं तो आपको 715, यानी लॉजिकली 718 और 19 मिलना बहुत मुश्किल है। तो ये सारी जो है लॉजिक्स बहुत सारी चीजें हुई, इस पे लोगों ने आवाज उठाया, कोचिंग फर्म से लेके एजुकेटर्स, टीचर्स, बहुत सारे लोगों ने किया। तो एनटीए ने इस पे कई सारे जो है ऐसे स्टेटमेंट्स दिए जो अगेन उस पर और ज्यादा सवाल खड़ा कर देते कि हमने बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिया, कुछ बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिया, 44 लोगों को जो है ग्रेस मार्क्स दिया और उसकी वजह से वो जो है टॉपर्स निकल के आए। कुछ 6 बच्चों को टाइम की वजह से दिया और कुछ बच्चों को जो है वो आपके कुछ क्वेश्चन में गड़बड़ियां थी उसकी वजह से दिया। अब सवाल आता है कि गड़बड़ियों की वजह से फिर बाकी बच्चों या चीजों में फिर ये तो बहुत ही, और उन्होंने बहुत सारा जो है मुझे ये समझ में नहीं आया कि टाइम का ग्रेस मार्क्स जो है वो आखिर में कैसे आप दे सकते हो। आप कभी भी जैसे टाइम को कैसे जो है मार्क्स एवेल्युएट करते हो, क्योंकि सभी बच्चों की इफिशियंसी अलग होती, और ये कौन सा पैरामीटर, कौन सा फॉर्मूला है कि एक मिनट का एक नंबर मिलेगा, 4 नंबर मिलेगा, किस कैसे पता कर सकते हैं आप। ये बहुत ही एक बड़ा इलॉजिकल सा जो है वो था जिसपे कई लोगों ने अभी भी ये मामला चल रहा है और कोर्ट में है, और देखो इसका जो है क्या होता है क्या नहीं होता है, ये बात तो बाद में आएगी। हालांकि बहुत सारे प्रेशर बनने के बाद जो है हमारे जो शिक्षा मंत्री थे उन्होंने बोल दिया कि इसमें कोई स्कैम नहीं है। हालांकि बिहार में कई और बिहार और उसके अलावा जो है वो अदर स्टेट्स में कुछ लोगों को जो है वो किया गया है अरेस्ट, और उन्होंने कबूला भी है कि उन्होंने जो है पेपर लीक किया और कई लोगों से 10 से 20 लाख यानी कई लोगों से 60 लाख भी जो लिया जाता है एग्जाम मतलब लीक कराने के लिए, पेपर लीक कराने के लिए। तो जो कबूल चुके हैं लेकिन शिक्षा मंत्री मानने को रेडी नहीं है। अब यहाँ पे बात पॉलिटिकल और चीजों का नहीं है, बात यह है कि अब स्कैम हुआ है या नहीं हुआ है। और एनटीए ने भी इस चीज को कहा कि कोई स्कैम नहीं है, ये सिर्फ हमारी ये चीजों की गलती, कोई जो है इसमें अकाउंटेबिलिटी लेने को तैयार नहीं है प्रॉपरली कि आखिर में हुआ क्या, चीजें क्या हुई। और कमाल की बात है कि जिस आदमी या जिस पर्टिकुलर मेंबर ऑफ एनटीए पे जो है सवाल उठाया जा रहा था कि इन जो है इन्होंने ही जो है वो इसमें स्कैम में हाथ इनका है, कमाल की बात है कि एनटीए ने जिस कमेटी को गठन किया इस चीज की जांच करने के लिए, उनके हेड भी वही पर्सन है। मतलब सवाल होती है कि अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर रिफर करके बोलूं तो अगर मुझे जो है किसी ग्रुप ऑफ चोर को ढूंढना है और मैं उन्हीं चोरों में से एक चोर को लीडर बना दे रहा हूं, तो कमाल की बात हो रही है। अब हालांकि ये चोर है कि नहीं है, ये चीजें हुई हैं कि नहीं हो, ये बात जब कोर्ट साबित करेगा तभी चीजें आएंगी। हालांकि मैं जो है वो जस्टिस सिस्टम पे और चीज़ों पे आज के टाइम पे उतना बिलीव नहीं रखता हूँ। हालांकि 50-50 मामला है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे मैंने देखे जहाँ पे चीज़ें गलत होते हुए भी कोर्ट जो है वो दूसरे पक्ष में चला जाता है, और ये आप जानते हैं अच्छे से कि ऐसा क्यों। सिर्फ सब बात जो है पैसों का। आप कभी भी किसी गरीब या किसी गरीब बच्चों को ऐसे पैसे देते हुए नहीं देखते पाएंगे, और ना ही वो दे सकते हैं, ना ही वो पैसा दे सकते हैं। इसलिए इस सब मामलों में जो है सबसे बड़ा मसला होता है वो है अमीर लोगों का, क्योंकि अमीर लोग जो होते हैं वो वही जो है पैसे दे सकते हैं और उन्हीं लोगों के पास जो वही स्कैम भी कराते हैं, क्योंकि 40 लाख, 60 लाख, 10 लाख एक जो है वो जगह पे देना जो है आसान नहीं। ऐसे बहुत सारे केसेस देखने को मिलते हैं जहां पे रिजल्ट्स में भी धांधली देखने को मिलती है। जेई में भी कई बार ऐसा हुआ था कि कई एक बच्चा था एसटी का, जिसके नंबर्स को उन्होंने उन्हें फेल कर दिया है जेई में, और जब उसने जो है रीचेक करवाया तो पता चला कि वो जो है एसटी का टॉपर निकला। ऐसे ही कई सारे लूप होल्स जो है वो एनटीए के केसेस में देखने को मिले थे और नीट में इस बार देखने को मिला। अब सवाल आता है कि आखिर में स्कैम हो कैसे सकते? स्कैम जो है होने के देखो तीन बेसिक हाईजैकिंग मैकेनिज्म है। हो सकता है कि किसी जो है एक पर्सन को हाईजैक किया गया हो, मतलब एक पर्सन ही सिर्फ इन्वॉल्व हो और उसने जो है पेपर लीक करने में जो है चीजों को बेचा हो, तो इसे बोलते हैं पर्सन हाईजैकिंग। जब कई सारे पर्सन जो है वो बेसिक तौर पे पेपर को लीक करते हैं, पेपर को बेचते हैं, तो उसे पर्सन हाईजैकिंग के तौर पे बोलते हैं। दूसरा बोला जाता है that is a paper hijacking. यहाँ पे जो है पेपर्स को ही बेचा, मतलब यहाँ पे पर्सन जो है वो इन्वॉल्व होता है, वो पेपर को लिख दे रहा है या वो किसी पर्सन पे जो है उसकी जगह पे जाके बैठ जा रहा है, जिसको बोलते हैं जैसे मुन्ना भाई वाला कॉन्सेप्ट चल रहा होगा। और दूसरा होता है जिसको बोलते हैं पेपर हाईजैकिंग, जहां पे कि पेपर को जो है जब भी कई सेंटर पे जाते हैं तो वहां पे कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके मन में पैसे के लालच में चीजें मन जो है वो ईमान डोल जाता है, तो वो क्या करेंगे, वो पेपर को बेचना शुरू कर देते हैं, तो उसको बोलते हैं दैट इज जो है पेपर हाईजैकिंग। और तीसरा होता है इससे भी और ब्रॉडर लेवल पे जिसे बोलते हैं सेंटर हाईजैकिंग, जहां पे पूरा का पूरा सेंटर ही जो है वो भ्रष्ट हो चुका होता है। वो एक इस तरीके से दिखाया जाता है कि ये पूरा क्लीन एंड नीट सेंटर है, लेकिन वहां पे जो है वो पूरे के पूरे जो है वो पूरा चीटिंग का मैकेनिज्म प्रॉपर तैयार किया जाता है। और ऐसा केस भी आपको देखने को मिला है, आप न्यूज में जाके पूरा डिटेल चीजें जो है देख सकते हैं। अब इन मुद्दों की बात करें तो ये एनटीए ने जो ये रिजल्ट जारी किया, अगर वो चाहता अकाउंटेबिलिटी लेता और चीजों को करता तो कहानी ठीक थी, लेकिन एनटीए का जो ये केस था, मुझे जो है एनटीए जो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के बजाय मुझे जो है एक नॉन ट्रस्टेबल एजेंसी ज्यादा लग रहा है। अब क्योंकि भरोसा उठ रहा है मेरा भी, स्टूडेंट्स का भी और कई लोगों का भी, क्योंकि अगर इस तरीके के लूप होल्स आपको देखने को मिल रहे हैं तो कैसे भरोसा करें आपके एग्जामिनेशन सिस्टम पे, कैसे इंसाफ होगा उन लोगों का जो कि सच में मेहनत करके एग्जामिनेशन की तैयारी करना है। अब मैं ये तो नहीं बोल सकता कि हाँ बेटा करते रहो, ये लोग तो ऐसे ही है। अब ये थोड़ी है कि अब ये तो वही कहानी हो गई कि क्राइम, क्रिमिनल तो क्राइम करेगा ही करेगा, तुम अपनी मुंडी लेके क्यों बाहर घूम रहे, वो तो मुंडी काट ही देगा। अरे भाई क्रिमिनल को कम करो ना, क्रिमिनल जो है हम अवेयर कितने बार हम सोधे, ये तो वही हालत होगी कि हम महिलाओं को बोलते हैं बेटा तुम जो है सेफ्टी से रहो, तुम जो है अच्छे से रहो, बाहर तो लोग जो है वो गलत माइंड के है ही। अरे ये थोड़ी होती, थोड़ा बहुत तो सुधार बाहर भी लाना पड़ेगा, थोड़ा सुधार जो है अंदर भी लाना पड़ेगा, दोनों ही चीजें होंगी, लेकिन अकाउंटेबिलिटी की बात नहीं हो रही। और इससे सबसे बड़ा जो खतरा हो रहा है वो है एग्जामिनेशन सिस्टम और जो है एजुकेशन सिस्टम पे पूरा का पूरा कि क्या जो है सच में ट्रस्ट करने लायक है चीजें, क्या सच में जो है मैं जो स्कोर कर रहा हूँ कोई बच्चा कैसे ट्रस्ट कर पाएगा कि मैंने जो परफॉर्म किया। कई बार ऐसा होता है कि मैंने परफॉर्म अच्छा किया लेकिन मार्क्स बहुत कम आ रहे, ऐसा होगा। ये केस भी एक बार देखने को मिला था ग्वालियर के एक स्टूडेंट के साथ, मैं जो है नाम यहाँ पे अनाउंस नहीं करूंगा, लेकिन उसका जो है देखा गया जब उसका रिजल्ट आया, एनटीए ने जो रिजल्ट उसका दिया था नीट में, बोला कि इसके जो है 3 नंबर है, 6 मार्क्स है, और उस पर्टिकुलर स्टूडेंट ने जो है सुसाइड कर लिया। और फिर बाद में पता चलता है कि उसका जब पेपर रीचेक किया गया तो उसके 560 नंबर थे। मतलब ऐसे लूप होल्स आपको कैसे देखने को मिल सकते हैं, किस तरीके से चीजें जो है देखने को मिल सकती है। इसलिए जो है ये नीट स्कैम सिर्फ और सिर्फ अभी नहीं हुआ है, ये जैसा मैंने बताया कि ये पहले भी हो रखा है और CSIR में मैंने ये आवाज उठाया था, लेकिन हालांकि वो आवाज दब गई थी, लेकिन फिर क्योंकि ये आवाज इस बार अब मुद्दा बना है और कई लोग इस पे काम कर रहे हैं। मेरा यहाँ पे आवाज या मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद फिर से ये नहीं है कि CSIR पे जो है फिर से जो लोग बात करें, क्योंकि बात होगी तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अगर थोड़ा इंपैक्ट आएगा तो हर फील्ड में देखने को मिलेगा। लेकिन ये वीडियो मेरा बनाने का सिर्फ एक मतलब है CSIR स्टूडेंट्स को अवेयर करने का कि नीट तो हो चुका है, अब की बार CSIR वाली कहानी ना हो। इसलिए SCAM ALERT का जो है मैंने ये वीडियो बनाया कि भाई साहब रेड अलर्ट आप ध्यान में रखिएगा, जिस सेंटर पे आप जा रहे हैं जरा सा आंख खुले रखिएगा। हो सकता है कि जिस सेंटर पे आप हो वहीं पे कोई जो है पर्सन हाईजेक हुआ हो, या तो वहीं पे जो है पेपर हाईजैकिंग कंडीशन हो। हालांकि आपका ऑफलाइन पेपर नहीं होता, आप जो है इंटरनेट बेस्ड एग्जाम दे रहे होते, लेकिन हो सकता है कि जो है पर्सन हाईजैकिंग हो, हो सकता है किसी और की जगह कोई और बैठा, या हो सकता है कि पूरा का पूरा सिस्टम ही हाईजेक हो, मतलब पूरा सेंटर ही हाईजेक हो चुका हो और पूरे सेंटर पे ही जो है चीटिंग चल रही हो, और ऐसे केसेस पॉसिबल हैं। इसीलिए स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट है कि आप अपनी मेहनत तो करते रहे, क्योंकि आपके पास कोई ऑप्शन तो है नहीं। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि आप जो है एग्जामिनेशन छोड़ के बैठ जाए, क्योंकि जो एग्जामिनेशन तो देना ही है, लेकिन हालांकि जो ट्रस्ट आपका जो है टूट रहा है वो तो टूट रहा है, लेकिन फिर उसके अलावा जो है आप थोड़ा सा आंखें खुली रखिए। और क्योंकि ये मामला अभी गंभीर है तो अगर कहीं पे आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो इस मामले को आप उठा सकते हैं, और मामले को उठाएंगे तो इस मामले को आपकी भी बात सुनी जाएगी। और बात यहाँ पे मसला नहीं है, हो सकता है कि चीजें ना हो, क्योंकि ये अभी मसला उठा है इसलिए जो है ये चीजें थोड़ी सी अच्छी तरीके से एग्जामिनेशन को कंडक्ट किया जाए, लेकिन फिर भी आप आप अपनी तरफ से जो है अवेयर रहिए, आप अपनी तरफ से जो है वो आंखों को खुला रखिएगा कि आप जिस एग्जामिनेशन सेंटर पे जा रहे हैं वो उस एग्जामिनेशन सेंटर में कोई पेपर हाईजैकिंग, पर्सन हाईजैकिंग या सेंटर हाईजैकिंग तो नहीं है।
तो ये एक बेसिक रिक्वेस्ट है SCAM ALERT का उन सभी स्टूडेंट के साथ जो नीट में हुआ, जो CSIR में पॉसिबली हुआ था लेकिन शायद वो नहीं खुला, ठीक है। अब मैं उस फिर से बात करूं कि मैं अकेले उस CSIR के लिए तो नहीं लड़ाई लड़ सकता, ना ही मैं अब जो है मेरे पास उतनी हिम्मत है या उतने तरीके की जो है वो फोर्स है, उतना सारा पब्लिक सपोर्ट है कि मैं लड़ने वाला हूँ, क्योंकि जो है 60,000 लोग होते हैं, उसमें से इक्का दुक्का 10 20 40 सपोर्ट करने वाले लोग हैं, तो 10 20 40 से जो है कोई जब भी कोई चीज़ देखो सरकार या कोई भी चीज़ों पे अब फर्क तभी पड़ता है जब जनता आवाज़ उठाती है, बच्चों ने आवाज़ उठाया, जब कोई चीज़ मास में उठती है तभी जो है ये होता है। आपने देखा कि एनटीए में जो कैलकुलेटर की चीज़ें थी, एनटीए में जो है वो इंग्लिश और हिंदी की बात थी, जब आप बल्क में चीज़ों को मेल करते हैं, बल्क में चीज़ें करते हैं तो उसका इम्पैक्ट पड़ता है। ये चीज़ आपको समझनी जरूरी है। मैं यहाँ पे कोई आंदोलन या कोई जो है उस तरीके से भड़काऊ बयान नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अब एक पर्सन के बस की बात नहीं है। अब वही कहानी है जो कभी जो है गांधी जी किया करते थे, कभी जो है चंद्रशेखर आजाद, कभी सुभाष चंद्र बोस और कभी जो है वो भगत सिंह जैसे लोग किया करते थे, ग्रुप में काम करते थे, मतलब वो अपनी जनता मिलके जो लोग भी थे आवाज उठाते थे और सरकार को मजबूर होना पड़ता था उनकी बातें मानने के लिए। तो इसलिए अगर आपको कहीं ऐसा लगता है तो आप लोग भी अपनी आवाज उठा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि दबे रह सकते हैं, क्योंकि मामला गंभीर है। एक बार फिर से मैं आपको बताता हूं कि इस स्कैम से बच के रहिएगा। हालांकि ये बचना आपके कंप्लीटली बस की बात नहीं है, लेकिन अब ज़्यादा थोड़ा सा एडवांटेज ये है कि ये मामला हाईलाइट हुआ है तो कुछ ना कुछ तो बेहतर हो रहा है, देर सही लेकिन दुरुस्त सही। और अगर अच्छा कुछ होता है, कुछ सिस्टम में बदलाव होते हैं, कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं, तो इसमें अच्छी बात है कि हर स्टूडेंट के साथ इंसाफ हो रहेगा। जो लोग मेहनत कर रहा है, जो लोग जेन्युइनली एफर्ट कर रहा है, उसका सिलेक्शन होगा। सिर्फ आप एवं ही किसी को ग्रेस मार्क या एवं ही किसी को हाईजेक करके जो है टॉपर नहीं बना सकते। फिलहाल के तौर पर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपकी क्या राय है, आप आपकी क्या भड़ास है, आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर कुछ आपके पास एक्स्ट्रा पॉइंट्स है, एक्स्ट्रा चीजें हैं जो आप कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं जरूर सुनने के लिए इच्छुक रहूंगा। तब तक के लिए आपसे अलविदा कहता हूं। जय।